नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है नितिनो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तो आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ हेलमेट के बारे में यह देखेगा मैं जो है यूज़ कर रहा हूँ होंडा की SP 125 बाइक यह देखेगा यह होंडा की SP 125 अब मैं बाइक की बात क्यों कर रहा हूँ क्योंकि मैंने सुरू में कहा था कि मैं इस वीडियो में हेलमेट के बारे में बात करने वाला हूँ इसकी कीमत मैंने आपको इसलिए बताई है कि एक डेड़ लाग रुपे की बाइक है और जो है जादा तर लोग क्या करते हैं बाइक तो एक डेड़ लाग रुपे की ले लेते हैं लेकिन helmet 300-400 रुपे का जो है बेकार क्वालिटी का helmet खरीते हैं जिससे उनके उनकी सुरक्षा को खत्रा होता है या उनके एक्सिडेंट में चोट लगने का ज़्यादा possibility बढ़ जाती है अब जब आप मुझे एक बात बताईएगा पहली बात तो इंडिया में ये चीज़ है कि आप helmet जो लेते हैं वो केवल चालान से बचने के लिए लेते हैं safety का कोई जरिया नहीं है safety नाम की कोई चीज़ नहीं होती है helmet के नाम पर तो helmet केवल चालान से बचने के लिए होता है इंडिया में safety के लिए नहीं होता है लेकिन मैं आपको बता दूँ जब आप 1.5 लाक रुपे की bike लेते हैं तो अगर आप 1100 या 1200 रुपे का helmet ले लेंगे अच्छी company का helmet ले लेंगे तो उसमें आपकी सुरक्षा बढ़ जाएग ठीक है आपको जो है चोट लगने के chance कम रहेंगे तो मैं आप सभी लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप bike 1.5 लाक की ले रहे हैं तो helmet आप 300-400 रुपे का cheap quality का ना लेकर अच्छी quality का 1000-1500 रुपे तक की quality का अच्छा company का helmet लें ये आप देख सकते हैं मैंने भी stud क helmet लिया हुआ है ठीक है ऐसा नहीं है कि मैंने stud का लिया है तो जो है आप भी stud का लें कोई भी helmet लें आप कोई सी भी company का helmet लें लेकिन मजबूत helmet लें जो आपकी सुरक्षा की guarantee देता हो अगर आपको कहीं पे चोट लग जाए तो तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इतना ही आ बताना चाहता था कि आप अगर helmet लेना चाहते हैं तो अच्छी quality का लें सुरक्षा के साथ कोई भी compromise ना करें उमीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दबाएं ताकि हमारे आनी वाली वीडियो को notification म मिलता रहे इस तरीके की awareness वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ तो मिलूंगा मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए content के साथ तब तक के लिए नमस्कार जाहिन जै भारत